आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ पत्ता गोभी और पोहे की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी, जिससे आप 10 से 15 मिनट में इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा कटोरी पोहा लिया है। अब एक बोल में इसे डाल देंगे, इसमें डालेंगे एक गिलास पानी, यानी अच्छे से इसे भीगने तक भिगा लेंगे, इतना पानी हमें डालना है। तो यहाँ पे अब इसे पाँच से सात मिनट तक छोड़ देंगे इसी तरह से। मोटा ये जो पोहा है ना, थोड़ा सा मोटा है तो इसे में थोड़ा सा टाइम लगेगा भीगने में। तो भीगने के बाद ये इस तरह का हाथों से दबना चाहिए, एकदम नरम सा हो जाता है। उसके बाद क्या करना है, इसको पानी से अच्छे से आपको छान के निकाल लेना है छन्नी में, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। हाथों से अच्छे से इसे दबाते हुए इस तरह से कर लेंगे ताकि जितना भी पानी है ना उसका निकल जाए। तो यहाँ पे इस तरह से देखिए मैंने हाथों से दबा के ना निकाल दिया है। अब क्या करेंगे, एक बर्तन में इस पोहे को डाल देंगे। अब यहाँ पे हाथों से हमें अच्छे से इस तरह से दबाते हुए इसको मसल लेना है ताकि अच्छे से ये मिल जाए, इसकी गुठलियाँ ना रहें। अब इसके अंदर मैंने लिया है एक कच्चा आलू, जिसको मैंने ग्रेट कर लिया था, थोड़ा सा मोटे वाले ग्रेटर से किया है इसको। तो यहाँ पे आलू को भी अच्छे से धुल के मैंने लिया है, पूरा इसका पानी अलग कर लिया है। अब इन दोनों चीज़ों को हमें मिला लेना है। अब इसमें कुछ चीज़ें हम और ऐड करेंगे, जिसके लिए मैंने एक अलग बर्तन ले लिया है। तो यहाँ पे पत्ता गोभी मैंने ली, प्याज ली है, थोड़ा सा मैंने ना मेथी के पत्ते लिए हैं और हरी मिर्च ली है, प्याज है। तो यहाँ पे करना क्या है, जो भी आपको सब्जियाँ लेनी है वो बिल्कुल बारीक कट करके लेनी है। अब इसमें जो हमने पोहा आलू था वो भी भिगा दिया, उस सॉरी इसको डाल दिया इसमें। अब यहाँ पे दो या तीन ब्रेड लेना है हमको, तो मैं यहाँ पे दो ब्रेड ले रही हूँ, मेरे पास ब्राउन वाला था तो मैंने वही ले लिया, आप वाइट वाला भी ले सकते हैं। तो जो ब्रेड है ना उसको भी हमें बिल्कुल बारीक कर लेना है, तोड़ के इसमें डाल देना है। आधी छोटी चम्मच डालेंगे इसमें कुटी लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच डालेंगे इसमें ऑरिगेनो, और इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा नमक डालेंगे। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है। अब इन सारी चीज़ों को हमें हाथों से अच्छे से मिला लेना है, यानी जैसे हम आटा गूँथते हैं ना उसी तरह से थोड़ा सा दबाते हुए इसको कर लेना ताकि अच्छे से ये ना सेट हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का जितनी सब्जियाँ अच्छे से बारीक आप कट करेंगे ना उतने ही आराम से ये बन जाएगा। तो यहाँ पे एक लोई जैसा देखिए बन गया है, तो इसी तरह का होना चाहिए। अब इसकी टिक्किया का शेप मैंने दे दिया है, आप कोई भी शेप अपने हिसाब से दे सकते हैं। तो टिक्की मैंने बना के रख ली है। अब क्या करना है, इसको हमें फ्राई कर लेना है। ध्यान रखिएगा तेल को बहुत अच्छे से गर्म करना है, उसके बाद इसको डालना है। पहले तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद फ्लेम को मीडियम करके हम इसे फ्राई करेंगे, क्योंकि आलू है ना वो कच्चे हैं तो आलू को पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से हमें उलटते पलटते इसे फ्राई कर लेंगे। अभी तो कुछ टाइम के लिए इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे मैं इसके लिए चटनी बना रही हूँ, जिसमें डालूँ एक टमाटर और लहसुन अदरक थोड़ा थोड़ा सा लिया है, और इसके साथ एक सूखी लाल मिर्च है, आधी छोटी चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा तीखी नहीं है ये, और कलर के लिए लिया है। नमक डाल दिया, थोड़ा सा नींबू का रस है, और आठ से दस दाना इसमें मैंने शुगर का डाला है, जिससे कि ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है।
और इस नाश्ते के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अभी फ्लेम को थोड़ा फुल कर दिया था ताकि अच्छे से ये फ्राई हो जाए। तो यहाँ पे जब इस तरह का कलर आ जाए ना तो इसे हमें निकाल देना है, कोई टिश्यू पेपर पे आप निकाल लीजिए। उसके बाद जैसे कि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे अब इसे गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे इस चटनी के साथ या फिर आप सॉस के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चे भी बड़े शौक से इसे खाएँगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया, बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। बस सब्जियाँ ध्यान रखिए कि बारीक कट करिएगा। तो यहाँ पे अगर आप चाहें ना तो आप चॉप भी कर सकते हैं सब्जियों को, लेकिन ये होगा क्या कि उससे थोड़ा सा पानी निकलेगा तो बिल्कुल बारीक कट करके ही डालिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह का गर्मा गर्म ये नाश्ता बना के बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है। अब इसे चटनी के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही आपको मज़ा आ जाएगा खा के इसे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी।